हालो स्टूडेंट्स गुड मॉनिंग आज आप देखेंगे लेसन फाइफ लाइफ इन दा नॉर्देन प्लेंज के कोशन आंसर बच्चो इस लेसन के हम लोग ने तिकड़ा करेक्ट आंसर टू एन फॉल्स किये थे आज हम लोग कोशन आंसर कर रहे हैं बच्चो यह कोशन आ यह ओकोशन आंसर देखें और फेयर नोट-बुक मे करें स्टाथ करते हैं वट इस अमेन ओक्यो पेशन आफ दा पीपल ओफ नॉर्देन प्लेंश नौर्देनीज सब्य के दिवर्य कृप्स देवर्स को आपको सिर्प ya liekना फार्मिंग बाकि आपका सब सेम है वाटार अर कौन इन पंजाब एंड हर्याना आपको क्या बताना है हर्याना और पंजाब की में क्रॉप्स बतानी बच्चों हम लोग ने लेसन पढ़ा था तो इसकी में क्रॉप्स हम लोग ने पढ़ी थी तो कौन-कौन सी है वीट राइस शुगर केट पल्सिस आर दा में क्रॉप्स ग् बच्चों हम लोग ने हम लोग ने पढ़ी वीट राइस शुगर केन एंड पल्सिस आर्दा में क्रॉप्स ग्रों इन पंजाब एंड हरियाना लिख लिया आपने अब हम लिखते हैं करने जा रहे हैं कोशन नमबर फो त्री नेम एनी थ्री फेमस नेम एनी थ्री फेमस टूरिस प्रेसे इन उत्तर परदेश तो बहुत सारी बताईती हैं यहां पर तो आपको सिफ त्री बतानी है आप लिख लिख लिजे आग्रा, आयुद्या एंड वारा नसी आर फेमस टूरिस प्लेसे इन उत्तर परदेश आग्रा, आयुद्या, आयुद्या, A-Y-O-D-H-Y-A, आयुद्या एंड वारा नसी आर फेमस टूरिस प्लेसे इन उत्तर परदेश No.4 No.4 है What is a staple food of West Bengal? तो बच्चों हमनबने पेले भी काटा की, मुख्य बोजन किए है West Bengal का Rice and fish is a staple food of West Bengal ओके? अब लास्ट कोशन है आपका Which state is called the land of tea garden? Tea garden के लिए कौन से स्ट्रेट को बोला जाता है बच्चों आपको मैंने बताया था Awesome is called the land of tea garden यहां land of tea garden को inverted commas में लिखेंगे स्चार्टे बच्चों हो गया के लिए इन question answers को दीरे दीरे हम फिर से पढ़ते हैं जिससे आप इसको आराम से वीडियो को watch करिए और इसको fair note book में करिए number one what is the main occupation of the people of the northern plains तो इसका answer बहुत easy है northern plains का occupation हमने बताया था farming है खेती farming is a main occupation of the people of northern plains question number three what are the main crops what are the main crops grown in Punjab and Haryana दोनों की main crops बंदानी है जो similar हों पंजाब और हर्याना की एक जैसी तो कौन-कौन सी है ग्यहू, चावल, गन्न, दाले यहां की main है wheat, rice, sugar cane, pulses, PUL, SES pulses are the main crops grown in Punjab and Haryana अब question number three लिखिए yes, name any, name any, three famous, name any three famous tourist places, tourist places in Uttar Pradesh कौन-कौन सी tourist places है जहां से बाहर से लोग उन जगाओं को देखने आते हैं तो number one, आगरा, A.G.R.A. आगरा, आयुद्ध्या, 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 एन वारा नसियार, famous tourist places in Uttar Pradesh next बच्चों है, what is a staple food of West Bengal rice and fish, दो कौन-कौन से food, staple food famous है rice and fish is a staple food of West Bengal question number five, which state is called, which state is called the land of tea garden tea garden के लिए कौन सा state है, awesome is called the land of tea garden students, आज हमारा ये lesson यही पे finish हो गया है आपका assignment है, in question answers को आप fair notebook में करोगे okay, goodbye students